Good morning friends, मैं dr v k mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. At the outset मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को शेयर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें। ये साइंटिफिक कंटेंट है एंड इसको स्प्रेड करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को ये जानकारी हो सके। आज मैं बात करूंगा fatty liver, उसके डायग्नोसिस के बारे में। fatty liver जो बहुत कॉमन प्रॉब्लम है, जो fatty liver है जिसे आप बहुत बिनाइन कंडीशन समझते हैं, लेकिन सच्चाई यह है कि यह कॉम्प्लिकेशन में ले जाने की ताकत रखती है। आज मैं बात करूंगा कि fatty liver की डायग्नोसिस के लिए डॉक्टर्स क्या करते हैं, या जब आप जो मेडिकल साइंस के पास पहुंचते हैं तो इसके डायग्नोसिस के लिए क्या किया जाता है और क्या किया जाना चाहिए। नाउ कुछ सच्चाइयां हैं जिन्हें आप समझिए। जो fatty liver है, कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है कि ना तो ये कोई साइन लेके आता है, ना ये कोई सिम्टम लेके आता है, तो आपको पता ही नहीं लगता है कि आपको कोई fatty liver जैसी कोई प्रॉब्लम है, तो इसलिए आप डॉक्टर के पास कभी पहुंचते ही नहीं हैं। इनफैक्ट आप डॉक्टर के पास पहुंचते हैं किसी दूसरी प्रॉब्लम के लिए, और उस समय जब इन्वेस्टिगेशन किए जाते हैं तब सामने आता है कि अरे आपको तो fatty liver भी है। तो जो fatty liver है वो at times basically incidental diagnosis होती है। नाउ जो सबसे कॉमन प्रॉब्लम्स हैं जो इंसिडेंटली पिकअप होती हैं, जिनसे ये लगता है कि आपको fatty liver है, उनमें नंबर वन पर आता है कि आपका एसजीपीटी, एसजीओटी करके जो टेस्ट है या लिवर फंक्शन टेस्ट है, आपको किसी भी प्रॉब्लम के डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं एंड आपका जो लिवर फंक्शन टेस्ट है वो डिरेंज आता है। पता लगा कि आपका एलएफटी बढ़ा हुआ है, आपका सॉरी आपका एसजीपीटी बढ़ा हुआ है, आपका एसजीओटी बढ़ा है या ये डिरेंज है। इससे पता लगता है कि आपके लीवर में कुछ डैमेज हो रहा है जिसके चलते प्रॉब्लम है। That's number one. Number two, कभी किसी भी दूसरे कारण के लिए आपका Ultrasound किया जाता है एंड वो पिकअप करता है कि अरे आपको तो fatty liver है। तो fatty liver बहुत बार इंसिडेंटल डायग्नोसिस होती है जब आपके इन्वेस्टिगेशन किसी दूसरे प्रॉब्लम के लिए किए जाते हैं। ये बिल्कुल सच्चाई है। नाउ अगर fatty liver सस्पेक्टेड है तो वास्तव में क्या इन्वेस्टिगेशंस किए जाते हैं? Number one is the blood test. जो ब्लड टेस्ट में हम कंडक्ट करते हैं, number one is the complete blood counts. हम हीमोग्लोबिन का लेवल देखना चाहते हैं। हम वास्तव में आपके कंपोनेंट्स जो है मीन कार्पस्कुलर वॉल्यूम, आपका जो है हीमोग्लोबिन कंसंट्रेशन, आपका पैक सेल वॉल्यूम, इन सबको देखना चाहते हैं। That means कि हमें कंप्लीट ब्लड काउंट्स करना चाहते हैं। That's number one. Number two, हम आपके लिवर एंजाइम्स या लिवर फंक्शन टेस्ट करना चाहते हैं। हम देखना चाहते हैं कि आपका सीरम बिलिरुबिन का लेवल कितना है, हम देखना चाहते हैं कि आपका S G P T, S G O T और अल्कलाइन फॉस्फेटेज कितना है, जिससे ये इंडिकेशन मिलेगा कि लीवर में डैमेज कितना है। हम आपके total protein, albumin and globulin देखना चाहते हैं, जिससे ये क्लियर होगा कि आपका जो लीवर है वो वास्तव में आपके प्रोटीन्स को ठीक मात्रा में बना पा रहा है या नहीं पा-, बना पा रहा है। इसके अलावा हम कुछ वायरल मार्कर्स करेंगे। हम hepatitis B and hepatitis C के लिए ब्लड टेस्ट करेंगे कि जिसे हम fatty liver समझ रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये अंडरलाइंग हेपेटाइटिस बी या हेपेटाइटिस सी है जिसके चलते लीवर डैमेज हो रहा है। इसके अलावा आपका जो फास्टिंग ब्लड शुगर है उसको चेक किया जाएगा, आपका हेपेटाइटिस ए वन सी चेक किया जाएगा, जिससे क्लियर होगा कि पिछले तीन महीने में आपका जो ब्लड शुगर का एवरेज लेवल है वो कैसा रहा है। इसके अलावा आपका लिपिड प्रोफाइल की जाएगी, जिससे हमें आपके कोलेस्ट्रॉल का लेवल और आपके triglycerides and particularly H D L and L D L इनकी सब इंफॉर्मेशन मिलेगी कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि वास्तव में आपकी लिपिड प्रोफाइल डिस्टर्ब्ड है, इसके चलते आपको fatty liver डेवलप हो रहा है, जिसके चलते पूरी प्रॉब्लम है। कभी-कभी जो सीलियक डिजीज है, जो वास्तव में ग्लूटेन की एलर्जी है या गेहूं जैसी चीजों की एलर्जी है, उसमें fatty liver डेवलप हो जाता है। तो जब भी fatty liver आता है particularly in the younger age, तो हम सीलियक डिजीज की स्क्रीनिंग करके उसको भी रूल आउट करना चाहते हैं। नाउ नंबर टू पर आती हैं इमेजिंग प्रोसीजर्स। जब हम इमेजिंग की बात करते हैं तो सबसे पहला जो बेसलाइन टेस्ट है is the ultrasound of the abdomen या पेट का Ultrasound. जब हम एब्डोमेन का Ultrasound करते हैं तो नेचुरली लीवर सबसे पहले एग्जामिन होता है। जो लीवर है, लीवर की जो ब्राइटनेस है एक्चुअली ये इंडिकेट करती है कि आपके लीवर में फैट है या आपके लीवर में फैट नहीं है। नो, जहां तक Ultrasound का सवाल है, ये बहुत सस्ता इन्वेस्टिगेशन है। On an average in the most places इसकी कॉस्ट अराउंड वन थाउजेंड टू फिफ्टीन हंड्रेड के बीच में आती है। ये बहुत छोटी-छोटी जगह पर अवेलेबल है, यानी ऐसा कोई छोटी जगह नहीं है या एक टाउन नहीं है छोटी जहां Ultrasound की फैसिलिटी अवेलेबल नहीं हो। ये वास्तव में आई मीन, नॉन इन्वेसिव है, ना कोई इंजेक्शन लगना, ना सुई लगना, कुछ नहीं होना, तो नॉन इन्वेसिव है, छोटी-छोटी जगह अवेलेबल है, वाइडली प्रेवेलेंट है एंड बहुत सस्ता इन्वेस्टिगेशन है। द ओनली थिंग इज कि ये ऑपरेटर डिपेंडेंट है, इन द सेंस कि अगर चार Ultrasound आपका चार Ultrasound चार अलग-अलग रेडियोलॉजिस्ट कहें तो ये हो सकता है कि एक रेडियोलॉजिस्ट बोले कि आपको fatty liver है, दूसरा बोल सकता है कि fatty liver नहीं है, एक बोल सकता है fatty liver grade 1 है, दूसरा बोल सकता है fatty liver grade 2 है। ये ऑपरेटर डिपेंडेंट है, ये इसकी फेल्थ आई मीन, नेगेटिविटी है। Otherwise in more than eighty to ninety percent patients जो Ultrasound है वो एक्यूरेटली आइडेंटिफाई करता है कि आपको fatty liver है या fatty liver नहीं है। द सेकंड वन पर आती है सीटी स्कैन एंड एमआरआई। जो सीटी स्कैन एंड एमआरआई है इनके साथ में एक एडवांटेज है। नंबर वन, ये आइडेंटिफाई करते हैं क्लियरली कि fatty liver है या fatty liver नहीं है। इसमें जो एक बात होती है कि ऑपरेटर डिपेंडेंट है, वो क्वेश्चन हमेशा खत्म हो जाता है। तो इसलिए कि इसमें ऑपरेटर डिपेंडेंसी का कोई काम नहीं है, ये इजीली आइडेंटिफाई कर देता है। ये लीवर की साइज बताता है, ये लिवर की शेप बताता है, ये लिवर में फैट है या नहीं है उसको इंडिकेट करता है, लेकिन ये डिफरेंशिएट नहीं कर सकता कि आपको नैश है या सिंपल fatty liver है। ये सिंपल fatty liver है या fatty liver कॉम्प्लिकेशंस में चला गया है जैसे नैश, इसको डिफरेंशिएट नहीं कर सकता। अगर हमें एन एफ ए एल डी और नैश इनको डिफरेंशिएट करना है तो हमें एक स्टेप आगे जाना पड़ेगा। एक स्टेप आगे से मेरा मतलब है हमें ट्रांजिएंट इलास्टोग्राफी करानी पड़ेगी। जो ट्रांजिएंट इलास्टोग्राफी है जिसे टीई भी कहते हैं, ये वास्तव में एनहांस्ड फॉर्म ऑफ Ultrasound है। इसमें वास्तव में हम जो लिवर है उसकी मीन, मीन स्टिफनेस को मेजर करते हैं, हम आपका जो लिवर है उसमें जो फैट है उसको क्वांटिफाई करते हैं। तो अगर हम ध्यान से देखें तो stiffness and I mean amount of fat दोनों को देखते हैं। हमारे पास जो अवेलेबल टूल है उसे हम कहते हैं Fibroscan. तो Fibroscan वो टूल है जिससे आप क्वांटिफाई करते हैं फैट को, आप स्टिफनेस को भी क्वांटिफाई करते हैं जिसे कहते हैं ट्रांजिएंट इलास्टोग्राफी। अगर स्टिफनेस बढ़ी हुई है ये इंडिकेट करती है कि लिवर के अंदर फाइब्रोसिस है या लिवर के अंदर स्कैरिंग है। तो जो स्कारिंग है वो अल्टीमेटली लिवर सिरोसिस की तरफ जाती है। तो स्टिफनेस, फाइब्रोसिस, स्कारिंग ये लिवर सिरोसिस की तरफ इंडिकेट करने लगते हैं। तो Fibroscan वो इन्वेस्टिगेशन है जो वास्तव में क्वांटिफाई करता है फैट को, और जो इलास्टो I mean TE value है वो स्टिफनेस को क्वांटिफाई करती है। ऐसे ही जो एमआर बेस्ड इलास्टोग्राफी है, एमआर बेस्ड इलास्टोग्राफी भी यही काम करती है। अगर हम एमआर इलास्टोग्राफी की बात करें तो ये वास्तव में कॉम्बिनेशन है एमआर इमेजिंग का और साउंड वेव्स जो एक मैप क्रिएट करती हैं लिवर का, इस तरह जैसा आपको फोटोग्राफ में दिखाई दे रहा है। ये वास्तव में जो लिवर में स्टिफनेस है उसको इंडिकेट करती है कि कितने एरिया में कितने प्रतिशत किस तरह की स्टिफनेस है। तो MR elastography is another investigation जो स्टिफनेस को जज करने के लिए किया जा सकता है। The next one is the liver biopsy. ये बिल्कुल लास्ट टेस्ट है। अगर आपका ब्लड टेस्ट से काम नहीं चल रहा है, आपका Ultrasound से काम नहीं चल रहा है, आपका सीटी स्कैन एमआरआई से काम नहीं चल रहा है, आपका Fibroscan या, आ, एमआर इलास्टोग्राफी से काम नहीं चल रहा है, इन द सेंस कि इनसे आपकी DIAGNOSIS कुछ कंफ्यूजन में चल रही है, तो अल्टीमेट टेस्ट की जरूरत पड़ती है which is known as liver biopsy. जो लिवर बायोप्सी है उसमें एक पतली नीडल के थ्रू लिवर से बहुत छोटा सा एक पीस निकाला जाता है for histopathological examination. But the only thing is कि जो लिवर बायोप्सी है ये इंजेक्शन है, इन द सेंस कि यहां से एक नीडल पास होगी और उसे एक छोटा सा माइनर सा पीस निकाला जाएगा। इसमें कॉम्प्लिकेशन मिनिमम है, लेकिन ये बात सही है कि कोई भी काम ऐसा होगा जो इन्वेजिव होगा उसमें बहुत लो लेवल के एक कॉम्प्लिकेशन, हल्का फुल्का सा पेन आने की संभावना होती है। लेकिन liver biopsy is one of the very very important investigation. In fact इसे ही गोल्ड स्टैंडर्ड इन्वेस्टिगेशन माना जाता है कि जिसके अगेंस्ट बाकी सभी इन्वेस्टिगेशंस को तोला जाता है। तो अगर fatty liver सस्पेक्टेड है तो वास्तव में यही काम होने की जरूरत है। अगर fatty liver सस्पेक्टेड है तो ब्लड टेस्ट होंगे, जो ब्लड टेस्ट होंगे उसमें I mean routine common blood counts होंगे, जो कंप्लीट ब्लड काउंट्स होंगे, लिवर फंक्शन टेस्ट होगा, डायबिटीज के एक जो पैरामीटर्स हैं उनको वॉच किया जाएगा, जो कोलेस्ट्रॉल एंड लिपिड प्रोफाइल है उसको वॉच किया जाएगा, जो वायरल मार्कर्स हैं हेपेटाइटिस बी एंड सी उनको देखा जाएगा। इनसे अगर काम नहीं चलता है तो इमेजिंग पर जाना पड़ेगा, इमेजिंग होगी तो Ultrasound होगा, अगर जरूरत पड़ी तो सीटी स्कैन एमआरआई होगा। एंड अगर स्टिफनेस हमें देखनी है तो हमारे पास दो टूल हैं, that is Fibroscan and MR elastography. And ultimately अगर कंफ्यूजन प्रिवेल करता है कि ये डायग्नोसिस में कहीं कुछ गड़बड़ है, ये स्टिफनेस कहीं और किसी चीज के चलते तो नहीं है, तो कभी-कभार लीवर बायोप्सी की जरूरत पड़ती है। तो जो fatty liver है उसको बिनाइन कंडीशन समझकर उसको टोटली नजरअंदाज करना, ये बात बिल्कुल सही है कि कभी-कभार ये महंगा पड़ सकता है। तो इसलिए अगर कोई इन्वेस्टिगेशंस इंडिकेट करते हैं कि ये fatty liver आपको डेवलप हो रहा है तो आपको उसको सीरियसली ध्यान देने की जरूरत है, उसको आइडेंटिफाई करने की जरूरत है, उसको कंफर्म करने की जरूरत है, उसको फाइनलाइज करने की जरूरत है, so that proper treatment institute किया जा सके, सो that ये जो प्रॉब्लम है इसको रिवर्ट किया जा सके। fatty liver की डायग्नोसिस को समझने में अगर ये वीडियो आपको हेल्प करता है जरूर शेयर करें। मैं dr v k mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.